हिंदी सिनेमा के इतिहास में जब भी सबसे लंबे समय तक चलने वाली फिल्मों की बात होती है तो उनमें शोले, मुगले आजम और दिलवाले दुल्हनिया ले जाएंगे जैसी फिल्मों का नाम बड़ी शिद्दत के साथ लिया जाता है। लेकिन सिनेमा के इतिहास में एक ऐसी फिल्म भी थी जो सिनेमाघरों में लंबे समय तक टिकी रही और आज तक इस फिल्म का एक रिकॉर्ड कोई फिल्म नहीं तोड़ पाई। ये वो फिल्म थी जिसने सिनेमाघरों को मंदिरों में तब्दील कर दिया था और लोग हॉल में घुसने से पहले बाहर ही चप्पलें निकाल देते थे। हम बात करें फिल्म Jai Santoshi maa की। साल 1975 में आई इस फिल्म ने ऐसा करिश्मा दिखाया जो आज तक कोई भी फिल्म नहीं दिखा पाई। इस फिल्म को देखते वक्त लोग स्क्रीन पर फूलों और पैसों की बरसात करने लगे थे। Jai Santoshi maa में एक्ट्रेस अनीता गुहा ने मां संतोषी का किरदार निभाया था। जब भी वो स्क्रीन पर प्रकट होती, लोग उनके आगे हाथ जोड़कर सिर झुका लेते। इस फिल्म में कनन कौशल ने सत्यवती और एक्टर आशीष मोहन ने बिरजू का किरदार निभाया था। फिल्म का बजट बहुत ही कम था और उस वक्त किसी को अंदाजा नहीं था कि यह फिल्म कभी इतिहास रचेगी। रिलीज होते ही फिल्म न सिर्फ ब्लॉकबस्टर रही बल्कि इसके स्टार्स कनन कौशल, आशीष कुमार और अनीता गुहा रातों रात स्टार बन गए। Jai Santoshi maa का बॉक्स ऑफिस रिकॉर्ड आज तक कोई Bollywood फिल्म नहीं तोड़ पाई। यह 1975 की सबसे ज्यादा कमाई करने वाली फिल्म रही। इस फिल्म ने उस वक्त के सभी बॉक्स ऑफिस रिकॉर्ड तोड़ दिए थे। रिपोर्ट्स के मुताबिक Jai Santoshi maa महज पांच लाख रुपए में बनी थी, लेकिन इसने बॉक्स ऑफिस पर 100 गुना अधिक कमाई यानी 5 करोड़ की कमाई की थी। इस फिल्म की सफलता ने सभी को हैरान कर दिया था। बहुत कम बजट था, सेट भी कुछ खास नहीं थे और स्पेशल इफेक्ट्स भी खास प्रभावी नहीं थे। फिल्म में ज्यादातर फीमेल कलाकार ही थे, लेकिन रिलीज होने के बाद इस फिल्म को ऐसी वर्ड ऑफ माउथ पब्लिसिटी मिली कि सिनेमा हॉल तक हाउसफुल चलने लगे। 70 के दशक में हिंदी सिनेमा में एक्शन और मारधाड़ वाली फिल्मों का दौर था। यही वो वक्त था जब Amitabh Bachchan angry young man बनकर उभरे थे। उस दौर में Jai Santoshi maa ने ग्रामीण इलाकों से लेकर शहरी इलाकों और बच्चों से लेकर बूढ़ों तक के दिल में जगह बनाई। उस जमाने के लोगों को आज भी इस फिल्म में बनी देवी संतोषी, सत्यवती और बिरजू याद है। संतोषी माँ का किरदार निभाने वाली अनीता गुहा आमतौर पर पौराणिक किरदार निभाने के लिए ही जानी जाती है। माना जाता है कि Jai Santoshi maa फिल्म के शूट के दौरान अनीता गुहा व्रत भी रखती थी। फिल्म देखने जो भी आता उन्हें भोग लगाने के लिए खाना और प्रसाद लाता। एक इंटरव्यू में अनीता ने यह भी कहा था कि लोग उनसे आशीर्वाद लेने भी आने लगे थे, वो उन्हें सचमुच की देवी मानने लगे थे। संतोषी माँ का रोल प्ले कर चर्चित हुई अनीता गुहा साल उन्नीस सौ नवासी तक फिल्मों में एक्टिव रही और फिर 2007 में उनका निधन हो गया। इस फिल्म को लेकर बिहार के पटना में एक दिलचस्प किस्सा हुआ था। इस फिल्म को देखने के लिए सिनेमा घरों में जब लोग चप्पल उतार कर जाने लगे तो पटना के एक शख्स ने हॉल के बाहर ही दर्शकों के जूते चप्पल रखने के लिए एक स्टॉल खोल लिया और जब फिल्म खत्म हो जाती तो वो सबको जूते चप्पल लौटा देता, बदले में लोग उसे चवन्नी अठन्नी दे दिया करते थे। आपको जानकर हैरानी होगी कि उस शख्स ने उस फिल्म के दौरान करीब 1.5 लाख रुपए केवल जूते चप्पल रखकर ही कमा लिए थे। ऐसा था इस फिल्म का क्रेज। संतोषी माँ के किरदार के अलावा अनीता ने सीता का भी यादगार किरदार निभाया था। वहीं सत्यवती का रोल प्ले करने वाली एक्ट्रेस कनन कौशल के बाद फिल्मों की लाइन लग गई थी। उन्होंने हिंदी के अलावा गुजराती व मराठी फिल्मों में भी काम किया।
इंटरनेट पर मौजूद जानकारी के मुताबिक कनन कौशल उन्नीस सौ बानवे तक फिल्मों में एक्टिव रही और अब शोबिज से दूर जिंदगी बिता रही है। बिरजू का यादगार रोल निभाने वाले एक्टर आशीष कुमार अब इस दुनिया में नहीं हैं। साल 2013 में उनका निधन हो गया था। 60 और 70 का दशक आशीष कुमार के लिए एक स्वर्णिम काल रहा। उस दौरान उन्होंने Jai Santoshi maa के बाद कई ब्लॉकबस्टर और यादगार फिल्में दी। Jai Santoshi maa भारतीय सिनेमा का फेवरेट सब्जेक्ट रहा है। साउथ से लेकर Bollywood में मां संतोषी पर कई फिल्में बनाई जा चुकी हैं। इनमें महिमा संतोषी माता की 2015 में आई Jai Santoshi maa और जय Jai Santoshi maa जैसी फिल्में शामिल हैं। अब टीवी पर संतोषी माँ सुनाए व्रत कथा शो शुरू हुआ है, जिसमें एक्ट्रेस ग्रेसी सिंह मां संतोषी के किरदार में नजर आ रही हैं। इसी प्रकार की तमाम जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़े रहिए। नमस्कार।